Hello everyone, welcome to my YouTube channel Avnish sir. आज की इस वीडियो में हम लोग मैट्रिक्स में मैट्रिक्स का एक स्पेशल टाइप देखने वाले हैं। यानी इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Idempotent Matrix के बारे में। Idempotent Matrix. तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि Idempotent Matrix आखिर क्या होता है और साथ साथ इसके बारे में जो भी एनालिसिस होगा उसको हम लोग इस वीडियो में करेंगे। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा ताकि आपको Idempotent Matrix जो है अच्छा से समझ में आ जाए। सबसे पहले Idempotent Matrix को हम डिफाइन करते हैं। तो डिफाइन करते हैं तो उस सिचुएशन में बोलते हैं कि any square matrix, any square matrix is said to be idempotent, idempotent if a square equal a आ जाए। बोल रहा है कि अगर आपके पास कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स ए है, स्क्वायर मैट्रिक्स होना चाहिए जिसमें आपको पता है कि नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स दोनों सेम होता है, और उस स्क्वायर मैट्रिक्स का अगर हम स्क्वायर कर देते हैं और फिर से ए के इक्वल आ जाता है तो उस सिचुएशन में हम लोग बोलते हैं कि एक ऐसा मैट्रिक्स है तो ए जो है आपका Idempotent Matrix है। तो आइए पहले इस पर हम कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं जिसमें हम आपको बताते हैं आइडेम्पोटेंट। जैसे मान लेते हैं एक मैट्रिक्स हम लेते हैं ए वन जीरो जीरो वन, यानी ये आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स दिख रहा है। इसमें हम क्या करते हैं, इसका स्क्वायर करते हैं, नहीं लिखते हैं ए स्क्वायर। तो ए स्क्वायर का मतलब हो जाएगा ए इंटू ए। अब ए का वैल्यू जो हम दो बार डालेंगे वन जीरो जीरो वन, फिर यहाँ हो जाएगा वन जीरो जीरो वन। आपको पता है कि मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं, पहले इसका फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम के साथ, तो वन से वन में मल्टीप्लाई कीजिएगा तो कितना होगा वन, फिर जीरो से जीरो में कीजिएगा तो जीरो। अब इसका फर्स्ट रो सेकंड कॉलम के साथ, तो वन में जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं जीरो, फिर जीरो से वन में मल्टीप्लाई करते हैं जीरो। अब सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम के साथ, तो जीरो से वन में कीजिएगा तो जीरो और फिर वन से जीरो में कीजिएगा तो zero. Second row second column, तो जीरो से जीरो में कीजिएगा तो जीरो और ये फिर वन वन जा क्या हो जाएगा वन। मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन आप जानते होइएगा। अब यहाँ वन जीरो ऐड कीजिएगा तो वन, फिर यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ फिर वन, यानी किसके इक्वल आ गया तो ए के ही इक्वल आ गया। यानी यहाँ पे जो हम मैट्रिक्स लिए थे ए, उसका स्क्वायर जो है किसके इक्वल आ गया ए के, यानी क्या बोलेंगे कि A is an idempotent, A is an idempotent matrix. यानी यहाँ पे ए जो है कैसा मैट्रिक्स निकला तो Idempotent Matrix निकला। हालांकि ए जो है यहाँ पे हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स लेकर के चले थे, यानी बोल सकते हैं कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी आपका एक Idempotent Matrix होता है। आगे इसके बारे में और हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, फिलहाल तो हम एग्जाम्पल के तौर पर लिए हैं। हमारा डिफिनीशन क्या बोल रहा था कि अगर कोई भी मैट्रिक्स ए है उसका स्क्वायर कर देते हैं, अगर ए के इक्वल आ जाता है तो उसको हम लोग Idempotent Matrix बोलेंगे। तो इसी बेसिस पर हम एक यहाँ पे मैट्रिक्स लिए हैं और इसका स्क्वायर किए हैं, ए के इक्वल आ गया है, यानी हमारा कैसा मैट्रिक्स कहलाएगा तो Idempotent Matrix कहलाएगा। आइए एक एग्जांपल और लेते हैं।
बस वही दिखाना होगा कि ए का स्क्वायर जो है ए के इक्वल आ जाए। जैसे यहाँ पे फिर हम अगला एग्जांपल लेते हैं, लेते हैं सपोज मान लेते हैं एक मैट्रिक्स लेते हैं, एलिमेंट है four twelve minus one minus three. अब इसका हम स्क्वायर कर देते हैं, यानी ए स्क्वायर निकालते हैं। तो ए स्क्वायर का मतलब हो जाएगा ए इंटू ए। अब ए जो आपका दिख रहा है कितना, four minus one twelve minus three. फिर एक बार इसी को डालना होगा तो four minus one twelve minus three. अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई का तरीका आपको पता है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम के साथ तो फोर फोर जा सिक्सटीन, फिर ये माइनस में हो जाएगा twelve. First row second column के साथ तो फोर से माइनस वन में मल्टीप्लाई होगा तो माइनस फोर, फिर ये आपका ये माइनस और ये माइनस मल्टीप्लाई के प्लस में चला जाएगा थ्री। फिर इसका सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम तो ट्वेल्व से फोर में तो कितना हो जाएगा फोर्टी एट, और ये आपका माइनस में हो जाएगा थर्टी सिक्स। फिर सेकेंड रो सेकेंड कॉलम तो ट्वेल्व से माइनस वन में तो माइनस ट्वेल्व, फिर माइनस माइनस प्लस थ्री हो जाएगा, सॉरी प्लस नाइन हो जाएगा, थ्री थ्री जा। अब यहाँ से इससे इसको माइनस कर लीजिएगा तो फोर हो जाएगा, इससे इसको माइनस कीजिएगा तो माइनस वन, फिर यहाँ पे आपका ट्वेल्व आ जाएगा और यहाँ पे आपका माइनस थ्री आ जाएगा, जो कि किसके इक्वल है तो ए के इक्वल है। यानी यहाँ भी हमारा ए स्क्वायर जो है किसके इक्वल आ गया तो ए के इक्वल आ गया, यानी ए को हम लोग Idempotent Matrix बोल सकते हैं। आप ध्यान रखिएगा कि आपका ए जो है किसी भी ऑर्डर का स्क्वायर मैट्रिक्स हो सकता है, बस कंडीशन यही है कि ए का स्क्वायर जो है ए के ही इक्वल आना चाहिए, देन हम लोग आइडेंटिटी बोले आइडेम्पोटेंट बोलेंगे, अदरवाइज नहीं बोलेंगे। अब देखिए अभी तो हम लोग देख लिए कि ए का स्क्वायर ए के इक्वल है। अब मान लेते हैं हायर पावर आ जाता है इस पे क्वेश्चन। अब अगर हायर पावर का क्वेश्चन आ जाता है तो उस सिचुएशन में इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले आप देख लीजिए, अभी आप देखें कि आइडेम्पोटेंट में क्या देखें कि ए स्क्वायर किसके इक्वल होता है तो ए के इक्वल आता है। अब मान लेते हैं आपको ए क्यू निकालना है, क्या निकालना है ए क्यू। अगर ए आइडेम्पोटेंट है, आइडेम्पोटेंट होने के लिए सबसे पहले आपको जो मैट्रिक्स ए देगा आप उसका स्क्वायर कर लीजिएगा। स्क्वायर करना आसान है और वहाँ से चेक कर लेंगे, अगर उसके इक्वल आता है तो आइडेम्पोटेंट है। अगर आइडेम्पोटेंट है, अगर हमको ए क्यू निकालना है तो ए क्यू को लिख सकते हैं ना ए स्क्वायर इंटू ए। तो आइडेम्पोटेंट है तो आपका ए स्क्वायर किसके इक्वल होगा तो ए के, और एक पहले से इंटू ए है, फिर ये दोनों मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, और आइडेम्पोटेंट है तो ए स्क्वायर का वैल्यू फिर से क्या हो जाएगा ए हो जाएगा। यानी ए अगर Idempotent Matrix है तो ए का पावर थ्री का वैल्यू भी क्या होगा ए होगा। मान लेते हैं अगर ए का पावर फोर निकालना हमको तो इसको लिख सकते हैं A square into A square. तो ए स्क्वायर का मतलब ए, चूंकि ए आइडेम्पोटेंट है, फिर ए स्क्वायर का मतलब ए, दोनों मल्टीप्लाई होगा तो फिर से ए स्क्वायर, और आइडेम्पोटेंट है तो फिर से ए डाल देंगे, यानी ए के पावर फोर का भी वैल्यू क्या हो जाएगा ए हो जाएगा। ऐसे ही आप अगर ए का पावर टेन दिया हुआ तब भी ए लिख सकते हैं, किस आ, किस केस में, जब ये आपका आइडेम्पोटेंट है। यानी ए का पावर अगर ट्वेंटी दिया हुआ तो भी हम क्या बोल सकते हैं किसके इक्वल है ए के इक्वल है, लेकिन कंडीशन है कि ए आपका Idempotent Matrix होना चाहिए। यानी यहाँ पे हम लोग नोट के तौर पे बोल सकते हैं कि ए का पावर के जो है किसके इक्वल होगा ए के, लेकिन के क्या होना चाहिए तो where K is any positive integer, any positive integer, यानी के जो है कोई ना कोई पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। तो इस सबके लिए वैलिड हो जाएगा, क्योंकि आइडेम्पोटेंट में तो हम लोग देखें कि ए स्क्वायर ए के इक्वल होना चाहिए। तो के के बारे में हम बोल रहे हैं कि कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है, यानी वन से स्टार्ट हो जाएगा, one two three four five. तो ए का पावर अगर वन है तब तो ऑलरेडी ए ही होता है, तब तो उसमें कोई कंफ्यूजन है ही नहीं है। लेकिन ए का पावर अगर टू है तभी आपका ए हो जाएगा आइडेम्पोटेंट होने के कारण। ए का पावर थ्री है तभी ए हो जाएगा। ए का पावर हंड्रेड है, टू हंड्रेड, थाउजेंड, सबके लिए वैलिड है। लेकिन कंडीशन है कि ए आपका कैसा मैट्रिक्स होना चाहिए, तो ये आपका जो है Idempotent Matrix होना चाहिए, Idempotent Matrix. जैसे मान लेते हैं आपसे ऐसा क्वेश्चन दे दिया जाता है, आपसे एक क्वेश्चन दे दिया जाता है कि इफ ए एक मैट्रिक्स दे देता है, आप फोर अभी लिए थे इसको हम twelve minus one minus three, और देन आपसे बोलता है कि आप ए का पावर फोर्टी जो है बताइए। तो उस कंडीशन में क्या करना है, जैसे आप देखिएगा ना कि ए का पावर हायर दे रहा, मतलब ए का पावर बड़ा दे रहा, तो उस सिचुएशन में समझ लीजिए कि Idempotent वगैरह जरूर होगा ही, क्योंकि ऐसे तो निकाल पाना पॉसिबल नहीं ना है, ए को चालीस बार मल्टीप्लाई करेंगे इतना आसान काम तो नहीं है। तो इस सिचुएशन में सबसे पहले हम ए स्क्वायर निकालेंगे। तो अभी हम जस्ट ए स्क्वायर निकाले थे, तो यहाँ ए स्क्वायर निकालिएगा तो ए के ही इक्वल आ जाएगा, यानी यहाँ पे जो आपका ए स्क्वायर है ये किसके इक्वल आ जाएगा, ए के। इसका मतलब है कि ए इज क्या होगा, एन Idempotent Matrix, यानी ए आपका Idempotent Matrix हो जाएगा। और उस सिचुएशन में ए का पावर फोर्टी बताना है तो ए के ही इक्वल हो जाएगा, यानी four twelve minus one minus three, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो हायर पावर देता है और Idempotent Matrix है तो कोई टेंशन नहीं है, जितना भी हायर पावर दे दे वैल्यू उसका ए के ही इक्वल होगा। अब देखिए आगे बढ़ते हैं। अभी हम लोग देखे हैं कि आइडेम्पोटेंट होने के लिए ए स्क्वायर जो है किसके इक्वल होना चाहिए, तो ए के इक्वल आना चाहिए। तो इस पे हमको कुछ प्रॉपर्टी लिखना है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। लिखना है suppose A is an idempotent matrix. A को हम सपोज कर लेते हैं कि कोई Idempotent Matrix है, तब उस सिचुएशन में बोल सकते हैं कि ए स्क्वायर जो है किसके इक्वल है, तो ए के इक्वल है। अब दोनों तरफ हम डिटर्मिनेंट ले लेते हैं, यानी लिखेंगे taking determinant in both side. दोनों तरफ डिटर्मिनेंट ले लेते हैं तो देख रहे हैं ना कि ए स्क्वायर का डिटर्मिनेंट इक्वल है डिटर्मिनेंट ऑफ ए के। तो डिटर्मिनेंट का प्रॉपर्टी से जो स्क्वायर है कहाँ जाता है, बाहर आ जाता है, यानी इसको हम बोल सकते हैं कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए का होल स्क्वायर। यानी अगर यहाँ दिया गया ना कि ए स्क्वायर का डिटर्मिनेंट, तो आप इसको डिटर्मिनेंट ऑफ ए का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इक्वल टू हो जाएगा डिटर्मिनेंट ऑफ ए। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं डिटर्मिनेंट ऑफ ए का होल स्क्वायर, ए प्लस में इधर आएगा तो minus determinant of A equal zero हो जाएगा। दोनों से डिटर्मिनेंट ऑफ ए को अगर हम कॉमन करते हैं तो यहाँ से बचेगा डिटर्मिनेंट ऑफ ए माइनस ये आपका वन हो जाएगा, इक्वल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यानी यहाँ से बोल सकते हैं कि determinant of A equal zero और determinant of A minus one equal zero. यानी बोल सकते हैं कि determinant of A equal zero और determinant of A equal one. तो यहाँ से हमको क्या मिलेगा, यहाँ से हमको मिलेगा कि determinant of A equal zero. Determinant of A equal zero का मतलब हुआ कि अगर किसी भी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट अगर जीरो होता है तो उस मैट्रिक्स को हम लोग क्या बोलते हैं, सिंगुलर बोलते हैं। फिर यहाँ पे बोल रहा है कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए वन होना चाहिए, तो हालांकि डिटर्मिनेंट ऑफ वन और केस में भी आ सकता है, तो हम इसके बेसिस पे आगे काम करते हैं। फिलहाल आप इतना देखिए कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए या तो जीरो होना चाहिए या फिर डिटर्मिनेंट ऑफ ए वन होना चाहिए। एक कंक्लूजन और निकाल रहे हैं। अभी आप देखें कि ए स्क्वायर जो है किसके इक्वल है, ए। रीजन है कि ए आपका Idempotent Matrix है। अब हम क्या करते हैं कि दोनों तरफ ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हो जाएगा A inverse into A square equal to A inverse into A, pre multiplying किए हैं। अब आगे बढ़ते हैं तो इसको लिख सकते हैं हम ए इनवर्स स्क्वायर है ए का, तो एक ए को इधर डाल देते हैं और एक ए को यहाँ लिख देते हैं, और ये आपका मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या बनेगा, तो एक आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन जाएगा। फिर ए इनवर्स ए, ए भी मल्टीप्लाई होगा तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स इंटू ए, आपको पता होना चाहिए कि A into A inverse equal A inverse into A, ये किसके इक्वल होता है, तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स के इक्वल होता है। फिर यहाँ से आगे बढ़ते हैं तो किसके इक्वल आता है, आई। तो आई और ए मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये भी क्या हो जाता है, ए इक्वल टू आई। यानी इससे हमको क्या पता चला कि ए जो है हमारा आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, और आपको पता है कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट वैल्यू किसके इक्वल होता है, तो वन के इक्वल होता है। हालांकि बिना आइडेंटिटी के भी अगर कोई डिटर्मिनेंट है तो मे बी उसका वैल्यू वन हो सकता है, लेकिन आइडेंटिटी का ऑलवेज वन होता है। तो इससे हमको क्या पता चल रहा है, इससे हमको पता चल रहा है कि ए अगर आइडेम्पोटेंट है तो इसका मतलब ए क्या है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। यहाँ पे पता चल रहा है कि ए अगर आइडेम्पोटेंट है तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए या तो जीरो होगा या फिर डिटर्मिनेंट ऑफ ए वन होगा। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए वन का मतलब समझिए हमको आइडेंटिटी की तरफ लेकर के जा रहा है। और एक बोल रहा है कि determinant of A equal zero, determinant of A equal zero का मतलब हुआ कि एक ऐसा होगा तो एक सिंगुलर मैट्रिक्स होगा। यानी हम बोल सकते हैं नोट में if A is an idempotent matrix then it will be it will be either singular और आइडेंटिटी। यानी कहने का मतलब है कि अगर आपके पास ए जो है कोई दे दिया जाता है कि Idempotent Matrix है, तो उस सिचुएशन में डिफिनिट है कि आपका जो Idempotent Matrix है या तो सिंगुलर होगा या फिर आइडेंटिटी होगा। सिंगुलर का मतलब हुआ कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो के इक्वल होना चाहिए। आइडेंटिटी मैट्रिक्स तो आप पहचान सकते हैं कि अगर टू बाई टू है तो वन जीरो जीरो वन करके होगा। थ्री बाई थ्री में भी आइडेंटिटी मैट्रिक्स आप पहचान सकते हैं कि एलिमेंट वन जीरो जीरो फिर zero one zero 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 one ऐसे करके होगा। तो Idempotent Matrix में हम लोग क्या देखे हैं कि अगर किसी मैट्रिक्स स्क्वायर खुद उसी के इक्वल आ जाता है तो उसको हम लोग आइडेम्पोटेंट बोलते हैं, और उस पर जो भी प्रॉपर्टीज है उसको हम एक्सप्लेन करके इस वीडियो में बताए हैं जितना हमसे हो सकता था। आशा करते हैं कि वीडियो आपके लिए यूजफुल हुआ होगा। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा, पॉसिबल हो तो शेयर भी कीजिएगा, और नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।